के द्वितीय नियम में बात बताई गई कि यदि दो या दो से अधिक सेल, दोबारा सुने फैराडे का द्वितीय नियम कि दो या दो से अधिक सेल यदि श्रेणी क्रम में जुड़े हों तो कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्रा उनके तुल्यांकी भारों के अनुपात में होती है। ऐसा फैराडे के द्वितीय नियम में बताया गया। जैसे देखो, जैसे मान लो कि कोई एक सेल है, ये यहाँ पर ये मान लो कि कॉपर का एनोड व कॉपर का कैथोड है और कॉपर सल्फेट का विलयन इसके अंदर भरा हुआ है। दूसरे प्रकार के सेल की बात की, ये मान लो कि यहाँ पर ये चांदी का एनोड व चांदी का कैथोड है और इसके अंदर AgNO3 का विलयन भरा हुआ है। तीसरे प्रकार के सेल की बात की कि ये मान लो कि इस सेल के अंदर तीसरे प्रकार का सेल है। तीन प्रकार के सेल ले लो आप। जैसे मान लो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड लगा दूं मैं, यहाँ पर भी हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड लगाना पड़ेगा और HCl का विलयन भरना पड़ेगा। इनको श्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया है। श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समान धारा समान समय के लिए प्रवाहित कर दी जाए तो इनके जो कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राओं का जो अनुपात होता है वो तुल्यांकी भारों के अनुपात में होता है, ऐसा फैराडे ने बताया था। दोबारा सुने, यदि दो या दो से अधिक सेल श्रेणी क्रम में जुड़े हों तो कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राओं का अनुपात उनके तुल्यांकी भारों के अनुपात में होता है। जैसे मान लो ये पहला सेल है, ये दूसरा सेल है और ये तीसरा सेल है। यहाँ पर जो जमा पदार्थ की मात्रा है वो W1 कह दें, यहाँ पर जो जमा पदार्थ की मात्रा है वो W2 कह दें, यहाँ पर जो हाइड्रोजन इकट्ठी होगी उसको W3 कह दें। प्रवाहित आवेश है, है धारा समान, यानी कि श्रेणी क्रम में सदैव धारा समान बहती है। यहाँ पर जो आई प्रवाहित होगी वो बिल्कुल सेम होगी। तो जो आई है प्रवाहित धारा सेम होगी तो आवेश भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो यहाँ पर W1 समानुपाती Q होगा, यहाँ पर W2 भी समानुपाती Q होगा, यहाँ पर W3 है वो भी समानुपाती Q होगा। क्योंकि अपने फैराडे के प्रथम नियम में ऐसा पढ़ा था। प्रथम नियम क्या कह रहा था, प्रथम नियम ये कह रहा था कि W है वो समानुपाती Q होता है और W बराबर ZQ होता है। और Q की जगह क्या लिख सकते हैं, IT लिख सकते हैं, और W बराबर ZIT लिख सकते हैं। क्योंकि फैराडे के प्रथम नियम में बताया गया था कि यदि समान कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्रा प्रवाहित आवेश के समानुपाती होती है, समानुपाती का निशान जब जब हटाया जाता है तब तब एक नियतांक लगाया जाता है। और यहाँ पर ये नियतांक लगा दिया, ये Z है, Z क्या है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। Z क्या है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। और W बराबर क्या आ जाएगा, ZIT। और Z की जगह क्या लिख सकते हैं, Z की जगह आप लिख सकते हो E अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी I T. E यहाँ पर तुल्यांकी भार होता है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर समान धारा प्रवाहित की जा रही है, इसका मतलब समान आवेश प्रवाहित किया जा रहा है। समान आवेश प्रवाहित किया जाता है तो यहाँ पर जो जमा पदार्थ की मात्रा होगी वो भी आवेश के समानुपाती, यहाँ पर भी जो जमा पदार्थ की मात्रा होगी वो भी आवेश के समानुपाती, और यहाँ पर भी आवेश के समानुपाती। समानुपाती का निशान हटा देंगे तो एक नियतांक लगा देंगे, तो W1 बराबर है Z1Q, W2 बराबर है Z2Q, W3 बराबर है Z3Q। यानी कि कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्रा आवेश के समानुपाती होती है, और समानुपाती का निशान हटाएंगे तो एक नियतांक लगा देंगे, तो Z1, Z2 और Z3 यहाँ पर नियतांक लगा दिया। और Z क्या होता है, Z अभी बताया कि Z का मान तुल्यांकी भार के अंदर छियानवे हजार चार सौ सतासी का भाग देकर प्राप्त कर सकते हैं। Z का जो मान है वो छियानवे हजार चार सौ सतासी का मान यदि तुल्यांकी भार में छियानवे हजार चार सौ सतासी का भाग दे दिया जाए तो क्या आ जाएगा, Z का मान आ जाएगा। तो यहां पर Z का मान क्या आएगा देखो, तो W1 बराबर है ई वन अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी। जैसे यहाँ पर तांबा है तो तांबे का तुल्यांकी भार लेना पड़ेगा ई सी यू. यहाँ पर यदि चांदी है तो चांदी का तुल्यांकी भार लेना पड़ेगा। यहाँ पर जैसे हाइड्रोजन इकट्ठी हो रही है तो हाइड्रोजन का तुल्यांकी भार लेना होगा। तो यानी कि तुल्यांकी भार सबका अलग अलग होगा। तो डब्ल्यू वन बराबर जेड की जगह छियानवे हजार चार सौ ई अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी, और ये पहला सेल है इसका मान लो पहले का तुल्यांकी भार कॉपर वाला ई वन आ जाएगा। इसी प्रकार से ये मान लो दूसरा सेल है तो डब्ल्यू टू बराबर जेड की जगह ई अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी लिख सकते हैं। और ये दूसरे प्रकार का सेल है तो यहाँ पर तुल्यांकी भार दूसरे सेल में जो भी मटेरियल लिया जाएगा उसका आएगा। इसी प्रकार से ये तीसरे प्रकार का सेल है तो यहाँ पर डब्ल्यू थ्री निकालेंगे तो ई थ्री अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी क्यू आ जाएगा। और यहाँ पर जे जेड का मान तो रख दिया, क्यू यहाँ पर भी है क्यू यहाँ पर भी है। अब इनका क्या कर दें, इसको अपने कह दें कि इसको समीकरण नंबर एक कह दें, इसको समीकरण नंबर दो कह दें, इसको समीकरण नंबर तीन कह दें। समीकरण एक, दो व तीन की तुलना कर लें। तुलना करने से क्या आएगा देखो, देखो ध्यान से, समीकरण एक में दो का भाग दे दें एक बार। समीकरण एक वन बाई टू से समीकरण एक क्या है कि डब्ल्यू वन बराबर क्या होता है ई वन क्यू अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी। ये समीकरण नंबर पहली है। समीकरण दूसरी क्या है, डब्ल्यू टू बराबर क्या है ई टू अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी क्यू। ये समीकरण नंबर दो है। अपनों ने क्या किया, समीकरण एक में दो का भाग दे दिया, यानी कि W one upon W two बराबर क्या होगा ई वन क्यू अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी upon E two Q upon छियानवे हजार चार सौ सतासी। जो कटता है उसको काट दो, क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, छियानवे हजार चार सौ सतासी से छियानवे हजार चार सौ सतासी कैंसिल हो जाएगा, तो W one upon W two बराबर क्या आ गया E one upon E two. या फिर इसका अनुपात लिखना हो अपने को कि डब्ल्यू वन अनुपात डब्ल्यू टू क्या होगा, डब्ल्यू वन अनुपात डब्ल्यू टू बराबर क्या होगा ई वन अनुपात ई टू।
तो यही तो फैराडे के द्वितीय नियम में कहा गया है कि यदि दो या दो से अधिक सेल यदि श्रेणी क्रम में जुड़े हों तो उसमें समान आवेश समान समय के लिए प्रवाहित किया जाए, या आपने ऐसे कह दें समान धारा प्रवाहित की जाए, तो जो जमा पदार्थ की मात्रा है, जो कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राएं हैं, उनका अनुपात तुल्यांकी भार के अनुपात में होता है। कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राओं का अनुपात तुल्यांकी भार के अनुपात में होता है। यही फैराडे का द्वितीय नियम है। यदि ये तो दो ही सेल की बात थी, यदि दो से ज़्यादा सेल हो, यानी कि डब्लू वन अनुपात डब्लू टू अनुपात डब्लू थ्री, तीन, तीन सेल है, उनके, उनके कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राओं का अनुपात है, वो किसके अनुपात में होगा? तुल्यांकी भार के। पहले का तुल्यांकी भार, दूसरे का तुल्यांकी भार, तीसरे का तुल्यांकी भार। कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राओं का अनुपात उनके तुल्यांकी भार के अनुपात में। तो इसका जैसे मान लो यहाँ पर डब्लू वन इकट्ठा हुआ, यहाँ पर डब्लू टू इकट्ठा हुआ, यहाँ पर डब्लू थ्री इकट्ठा हुआ, तो इसका तुल्यांकी भार कितना कितना हो जाएगा? देखो दोबारा से ध्यान दें कि डब्लू वन है वो समानुपाती क्यू वन है, यहाँ पर इकट्ठा हुआ वो डब्लू वन है, वो प्रवाहित आवेश क्या है? क्यू है। तो डब्लू वन समानुपाती क्यू, समानुपाती का निशान हटाया तो जेड पहले सेल के लिए जेड वन लगा दिया, जेड वन की जगह ई अपॉन ई वन अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी। इसी प्रकार से ये लिखा, इसी प्रकार से ये लिखा, इसको समीकरण नंबर एक कह दिया, इसको समीकरण नंबर दो कह दिया, एक में एक में दो का भाग दे दिया, तो ये मान आ गया। और इसे पता चला कि कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राओं का अनुपात उनके तुल्यांकी भारों के अनुपात में होता है। अब देखो अपने तुल्यांकी भारों का पता ही है अपने को, यहां पर जो जमा हो रहा है उसको मैं डब्लू को कॉपर वाला सेल है तो डब्लू कॉपर कह दूं, यहां पर जो इकट्ठा हो रहा है वो डब्लू ए जी कह दूं, चांदी इकट्ठी हो रही है, यहां पर जो इकट्ठा हो रहा है वो डब्लू एच हाइड्रोजन कह दूं। तो इनके तुल्यांकी भार क्या है, इनके तुल्यांकी भार क्या है, कॉपर का तुल्यांकी भार होता है वो होता है कॉपर होता है उसका तुल्यांकी भार होता है वो कॉपर का अणु भार होता सॉरी परमाणु भार होता है तिरसठ पॉइंट पाँच और इसकी संयोजकता होती है दो, तो ये आ जाएगा। चांदी है, चांदी का तुल्यांकी भार परमाणु भार होता है एक सौ सात पॉइंट एट एट और इसकी संयोजकता है यहाँ पर एक, और यहाँ पर हाइड्रोजन है एच टू एस टू का जो परमाणु भार होता है वो one point zero zero eight होता है और यहाँ पर संयोजकता क्या है इसकी एक, तो यहाँ पर ये आएगा वो आ जाएगा यानी कि सैंतीस पॉइंट यानी कि इकतीस पॉइंट सात पाँच कितना ही आएगा, तीन दो छः एक और सात दो चौदह, हाँ इकतीस पॉइंट सात पाँच अनुपात, इसमें एक का भाग दोगे तो एक सौ सात पॉइंट एट एट अनुपात वन पॉइंट जीरो जीरो एट। तो अपने लगभग में लिख दें तो ये कितना है, इकतीस पॉइंट इकतीस पॉइंट सात पाँच अनुपात एक सौ एक सौ आठ अनुपात एक ये होगा। यानी कि जो तांबा इकट्ठा होगा वो इकतीस पॉइंट सात पाँच ग्राम इकट्ठा होगा, उस उसी टाइम में चांदी जो एक सौ आठ ग्राम इकट्ठी होगी और हाइड्रोजन क्या होगा, एक ग्राम इकट्ठा होगा। यानी कि कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्राओं का अनुपात उनके तुल्यांकी भारों के अनुपात में होता है, ऐसा फैराडे के द्वितीय नियम में बताया जाता है। चलो फिर बता देते हैं कि कोई एक सेल है जिसमें पाँच एम्पीयर की धारा दस मिनट तक प्रवाहित की गई तो कैथोड पर जमा एल्यूमिनियम की मात्रा ज्ञात करनी है आपको। तो यानी कि कोई इस प्रकार से आपसे एक क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि एल्यूमिनियम की मात्रा ज्ञात करनी है, तो ये एल्यूमिनियम के इलेक्ट्रोड हैं आपकी बात। एल्यूमिनियम के इलेक्ट्रोड हैं तो कोई एल्यूमिनियम का ही कोई साल्ट होगा, मान लो कि A L C L three होगा। एल्यूमिनियम की स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री होती है तो A L C L three हो जाएगा। धारा प्रवाहित की गई है यहाँ पर, यहाँ पर धारा प्रवाहित की गई है पांच एम्पियर की, और ये प्रवाहित कितने समय तक की गई है, दस मिनट तक प्रवाहित की गई है। यानी कि आई का मान आपको दे दिया है कि पांच एम्पियर की जो धारा है वो प्रवाहित की गई है, और टाइम टी का मान कितना है, दस मिनट है। लेकिन आप सभी जानते हो टाइम का ऐसा ही मात्रक होता है, वो मिनट नहीं सेकंड होता है। तो टी का मान क्या हो जाएगा, दस इंटू साठ सेकंड। तो ये टोटल हो जाएगा टी का मान छह सौ सेकंड हो जाएगा। तो अब आप जानते हो कि W समानुपाती Q होता है, W बराबर ZQ होता है, W बराबर Q की जगह IT लिख सकते हैं, W बराबर ZIT लिख सकते हैं, और W बराबर Z का मान E अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी I T हो जाएगा।
तो W का मान ई अपॉन छियानवे हज़ार चार सौ सतासी I T हो जाएगा। और ये मान है आप इसमें पुट कर दो और उत्तर प्राप्त कर लो, बस इतना सा तो काम करना था। अब इसमें ई है वो तुल्यांकी भार है, तुल्यांकी भार रखो। तो एल्यूमिनियम का तुल्यांकी भार ज्ञात करना चाह रहे हैं आप लोग, तो एल्यूमिनियम है वो किस प्रकार से टूटेगा, देखो A L C L three है वो इस प्रकार से टूटता है, A L plus three three C L minus. तो यहाँ पर संयोजकता तीन है, तो इसका एल्यूमिनियम का यदि आपको तुल्यांकी भार ज्ञात करना होगा तो एल्यूमिनियम के जो मोलिकुलर मास है, अणुभार है, उसमें तीन का भाग देना पड़ेगा। और एल्यूमिनियम का जो मोलिकुलर मास है, एल्यूमिनियम का एटॉमिक मास है, एटम की फॉर्म है तो एटॉमिक मास है, एटॉमिक मास सत्ताईस होता है, उसमें तीन का भाग दे दो तो नौ आ जाएगा। तो इसका एल्यूमिनियम का तुल्यांकी भार नौ आ जाएगा। तो W बराबर नौ इंटू आई का मान पाँच एम्पीयर की धारा है, टी समय है, समय का मान छह सौ सेकंड है, तो छह सौ सेकंड अपॉन छियानवे हज़ार चार सौ सतासी, इसका गुणा भाग करोगे तो ये आ जाएगा ग्राम में। तो इस प्रकार से आपको करना होगा। तो ध्यान देना, एक गलती तो विद्यार्थी ये करते हैं कि टाइम को मिनट की मिनट ही पड़ी रहने देते हैं। आप को ये ध्यान रखना है कि टाइम, समय को हमेशा सेकंड में लें, समय को हमेशा सेकंड में लें। पहला, पहली गलती यहाँ होती है। दूसरी गलती यहाँ होती है, एल्यूमिनियम का कई यहाँ पर सीधा ही ट्वेंटी सेवन रख देंगे तो ये परमाणु भार काम में नहीं लेना आपको, तुल्यांकी भार काम में लेना है। तुल्यांकी भार होता है परमाणु भार में संयोजकता का भाग दे दिया, और यहाँ पर इसको तोड़कर देखना है तो इस पर पता लगा कि इस पर प्लस तीन है तो संयोजकता इसकी तीन है, तीन का भाग दोगे, तीन का भाग दोगे नौ आ जाएगा। उसके बाद में कोई दिक्कत नहीं है, तो ये आ जाएगा डब्लू। अब बताओ किसी के कोई दिक्कत परेशानी शंका है तो बोलो।